Hello friends, welcome to my channel UPPCS with Chauhan. तो दोस्तों मेरा नाम है Kirat Chauhan. गाइस यहाँ हम कर रहे हैं Ghatna Chakra 2021 की क्या मतलब जो आपकी दृष्टि 2021 कर रहे हैं। गाइस ये Current Affairs की बुक है, सितंबर 20 से लेकर 2020 से लेकर सितंबर 2021 तक। ठीक है, इसमें आज हम अब हम करेंगे पार्ट फाइव, यानी कि आज हमारा चल रहा है डे थ्री। डे थ्री में हम एक पार्ट ला चुके हैं, अब हम करेंगे पार्ट फाइव इसी बुक का। तो गाइस अब हम करेंगे विधिक परिदृश्य। तो गाइस ये जो है काफ़ी बड़ा नहीं है, आठ से नौ पेजेस का ही है विधिक परिदृश्य, तो इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। चलिए एक बार हम देख लेते हैं अपना सिलेबस। तो गाइस सिलेबस देखना जरूरी होता है। देखिए हमने जो स्टार्टिंग में राष्ट्रीय परिदृश्य करा, ठीक है, उसके बाद हम विधिक परिदृश्य करेंगे इस वाले वीडियो में, और इसमें गाइस ये ऑलमोस्ट सारा कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, ये काफ़ी बड़ा है, आर्थिक परिदृश्य है, फिर वैज्ञानिक परिदृश्य आएगा, फिर उत्तर प्रदेश विशेष पढ़ेंगे, फिर संयुक्तियाँ और रेल परिदृश्य पढ़ेंगे, और ये हो जाएगा खत्म। तो चलिए गाइस यहाँ से स्टार्ट करते हैं विधिक परिदृश्य। तो देखिए सबसे पहले क्या लिखा है यहाँ पे, देखिए क्या लिखा है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महत्व की विधिक घटनाओं का क्या विश्लेषण। चलिए ओके दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे लिखा है कि देखिए केंद्र सरकार द्वारा पेटेंट अधिनियम 1970 की धारा 159 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए पेटेंट नियम 2003 में संशोधन करने के लिए पेटेंट संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित किया गया। ये संशोधन 21 सितंबर 2021 को लागू हो गया है। फिर अब इसमें हम कुछ देखेंगे, इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। लिखा है नवीनतम संशोधन के माध्यम से केंद्र सरकार द्वारा सभी शैक्षणिक संस्था संस्थाओं हेतु पेटेंट फीस में 80% तक की कटौती की गई है और इसका उद्देश्य नवाचार और नवीन और प्रौद्योगिकी विकास को प्रोत्साहन देना है। तो उल्लेखनीय है कि अभी अभी तक यह लाभ सरकार के स्वामित्व वाले सभी मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थानों को ही उपलब्ध है। तो किसी शैक्षणिक संस्थान से आश्रय केंद्रीय, प्रांतीय और राज्य राज्य नियमों द्वारा या उनकी उनके अधीन स्थापित या आ, क्या लिखा है निगमित विश्वविद्यालय से है। इसमें केंद्र, राज्य और केंद्र शासित क्षेत्र द्वारा प्राधिकृत किसी प्राधिकरण द्वारा मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान शामिल होंगे। तो इसमें लिखा है विभिन्न प्रयासों से परिणाम के परिणाम स्वरूप पेटेंट की जांच में लगने वाले समय वर्ष 2015 के औसत बहत्तर महीनों से घटकर वर्तमान 12 से 30 महीने हो गए हैं, और जो प्रौद्योगिकी क्षेत्र पर भी निर्भर करता है। तो पेटेंट आवेदनों के अंतिम निपटान का समय, जिसमें अब तक कुछ वर्ष लगते थे, भी पहले से क्या है घटकर औसत 45 48 मंथ हो गए हैं। तो लिखा है पेटेंट आवेदनों के अंतिम निपटान का समय वर्ष 2021 के अंत तक कम होकर औसतन जो आपका है 24 से 30 महीने रह जाएगा। नेक्स्ट है इसमें गाइस हमारा ड्रोन नियम 2021। तो इसमें लिखा है मानव रहित विनाम सॉरी विमान प्रणाली को आमतौर पर द्रोण के रूप में जाना जाता है। और 25 अगस्त 2021 को नागर विमान मंत्रालय द्वारा ड्रोन नियमावली 2021 को अधिसूचित किया गया। उल्लेखनीय है कि इससे पूर्व मार्च 2021 में मंत्रालय द्वारा द्रोण द्रोण नियमावली 2021 प्रकाशित की गई थी, जिसे क्या है स्टार्टअप शिक्षाविदों और अन्य हितधारकों ने स्वाभाविक रूप से प्रतिबंधित माना था, क्योंकि इसके तहत अधिक कागजी कार्रवाई के साथ साथ ड्रोन की प्रत्येक उड़ान हेतु कई अनुमति प्राप्त करने की आवश्यकता थी। इसके अतिरिक्त मुक्त उड़ान हरित मुक्त उड़ान हरित जोन की उपलब्धता भी बहुत कम थी। तो प्राप्त सुझावों के आधार पर केंद्र सरकार ने मार्च 2021 में प्रकाशित यूएएस नियम 2021 को रद्द कर उसके स्थान पर एक नई उदार द्रोण नियमावली 2021 को लागू करने का निर्णय किया। तो गाइस इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है। नए उदार द्रोण नियम 2021 के तहत अनेक अनुमोदन समाप्त कर दिए गए, जैसे विशिष्ट प्राधिकार संख्या, विशिष्ट प्रोटोटाइप पहचान संख्या, विनिर्माण और उड़ान योग्यता का प्रमाण पत्र, छात्र रिमोट पायलट लाइसेंस, द्रोण बंदरगाह प्राधिकरण आदि। तो प्रपत्रों की संख्या जो है 25 से घटकर 5 एवं बहत्तर प्रकार के शुल्कों की जो संख्या है वो घटकर चार कर दी गई है। फिर इसमें लिखा है शुल्क की मात्रा को घटाकर नाममात्र स्तर पर किया गया है, जिसका द्रोण के आकार के साथ कोई संबंध नहीं है। अब उदाहरण, रिमोट पायलट लाइसेंस शुल्क जो बड़े द्रोण हेतु तीन हजार रुपये था, उसे सभी श्रेणियों के द्रोण के लिए घटाकर सौ रुपये कर दिया गया है और ये दस वर्षों तक वैध रहेगा। विभिन्न प्रकार के अनुमोदन प्राप्त करने हेतु व्यवसाय के अनुकूल सिंगल विंडो ऑनलाइन सिस्टम के रूप में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म का निर्माण किया गया है। तो इसमें मानव हस्तक्षेप न्यूनतम होगा और अधिकांश अनुम अनु अनुमतियाँ स्वजनित होंगी। तो यहाँ लिखा है हरित क्षेत्र यानी कि ग्रीन जोन में 400 फीट तक और क्या है हवाई अड्डे की परिधि से 8 से 12 किलोमीटर के बीच क्षेत्र में 200 फीट की ऊर्ध्वाधर दूरी तक ड्रोन उड़ाने उड़ान हेतु अनुमति की आवश्यकता नहीं होगी। तो इसमें लिखा है हवाई अड्डे की परिधि से पीले क्षेत्र को जो है 45 किलोमीटर से घटाकर कितना 12 किलोमीटर तक कर दिया गया है। अब माइक्रो ड्रोन जो आपका गैर व्यापारिक इस्तेमाल हेतु जो है नैनो ड्रोन हेतु रिमोट पायलट लाइसेंस की आवश्यकता अब नहीं होगी गाइस। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पेज स्टार्ट हो गया। इसमें क्या लिखा है, भारत में पंजीकृत विदेशी स्वामित्व वाली कंपनियों द्वारा ड्रोन संचालन पर कोई प्रतिबंध नहीं है। ड्रोन और ड्रोन के पुर्जों के आयात को विदेशी व्यापार महानिदेशालय द्वारा नियमित किया जाएगा। तो नियम के तहत ड्रोन कवरेज को 300 किलोग्राम से बढ़ाकर कितना 500 किलोग्राम कर दिया जाएगा। इसमें ड्रोन टैक्सी को भी शामिल किया गया है। चलिए नियमों के उल्लंघन हेतु क्या है, अधिकतम जो जुर्माना राशि है वो घटाकर कितनी कर दी गई है गाइज, एक लाख रुपए कर दी गई है। और भविष्य में नौ पर नो परमिशन नो क्या है take off, real time tracking beacon, geo fencing आदि जैसी सुरक्षा सुरक्षा सुविधाओं को क्या है अधिसूचित किया गया है। तो इसके अनुपालन हेतु उद्योग को छः महीने का समय दिया गया है और व्यापक व्यापार अनुकूलन नियम बनाने हेतु ड्रोन संवर्धन परिषद की स्थापना की जाएगी। तो गाइस नेक्स्ट क्या लिखा है कि 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021। तो गाइस इसमें क्या लिखा है देखिए, 127वां जो संविधान संशोधन विधेयक है यानी कि 2021, 10 अगस्त 2021 को क्या है लोकसभा और 11 अगस्त को क्या है राज्यसभा में पारित हो पारित हो जाता है और 18 अगस्त को इसे राष्ट्रपति के द्वारा मंजूरी मिल जाती है और ये 105वें संविधान संविधान संशोधन अधिनियम 2021 का रूप धारण कर लेता है। यानी कि अब जो विधेयक है वो आपका क्या बन जाएगा, अधिनियम। लिखा है कि 19 अगस्त 2021 को 105वां संविधान संशोधन अधिनियम 2021 अधिसूचित किया गया। इसका उद्देश्य सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग की पहचान करने की राज्यों की शक्ति को बहाल करना। तो गाइस ये थोड़ा अलग हो गया। तो यहाँ पे लिखा है कि उल्लेखनीय है कि ये संशोधन 5 मई 2021 के उत्तम न्यायालय के निर्णय सॉरी उच्चतम न्यायालय के निर्णय के प्रभाव को समाप्त करने हेतु आवश्यक था। अब लिखा है मई 2021 में उच्चतम न्यायालय ने एक निर्णय के अनुसार 102वें संविधान संशोधन के लागू होने के पश्चात समुदाय की पिछड़े वर्ग सूची में शामिल करने और बाहर करने की जो राज्य की शक्ति है उसको क्या कर दिया, समाप्त समाप्त हो गई। ठीक है, उल्लेखनीय है कि 102वें संविधान संशोधन अधिनियम 2018 के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। ठीक है, एनसीबीसी को। फिर लिखा है साथ ही यह अधिनियम सभी उद्देश्य हेतु किसी भी राज्य और केंद्र शासित क्षेत्र के लिए सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची को अधिसूचित करने का अधिकार राष्ट्रपति को प्रदान करता है। हालांकि नवीनतम संशोधन के माध्यम से ये प्रावधान किया गया कि राष्ट्रपति केवल केंद्र सरकार के उद्देश्य हेतु ही सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची को अधिसूचित कर सकता है। ठीक है, किसके, आ, केंद्र सरकार के उद्देश्य हेतु। ठीक है, लिखा अब लिखा है कि ये जो है केंद्रीय सूची होगी और जो केंद्र सरकार द्वारा तैयार की जाएगी। नवीनतम संशोधन के अनुसार प्रत्येक राज्य केंद्र शासित क्षेत्र भी सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची तैयार कर सकते हैं या कर सकेंगे जो केंद्रीय सूची से भिन्न हो सकती है। ठीक है, कौन कौन, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। नेक्स्ट है गाइस राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग संशोधन अधिनियम 2021। तो इसमें लिखा है गाइस ये 10 अगस्त 2021 को लोकसभा, 11 अगस्त को राज्यसभा में पारित होता है और 18 को राष्ट्रपति मंजूरी इसको दे देते हैं। फिर लिखा है इस अधिनियम का उद्देश्य क्या है, राष्ट्रीय होम्योपैथिक आयोग का गठन गठन तक, गठन 5 जुलाई 2021 कर होम्योपैथी केंद्रीय परिषद आदेश 2021 के तहत गठित अधिशासी बोर्ड यानी कि बोर्ड ऑफ गवर्नेंस द्वारा किए गए कार्य और लिए गए निर्णयों और दायित्वों को सुरक्षित बनाना है। ये अधिनियम जो है आपकी गुणवत्ता और सस्ती चिकित्सा चिकित्सा शिक्षा के तहत के तक सॉरी चिकित्सा शिक्षा तक पहुंच में सुधार करने वाली चिकित्सा शिक्षा प्रणाली प्रदान करने हेतु राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग अधिनियम 2020 में संशोधन करता है। तो 2020 के अधिनियम में होम्योपैथी केंद्रीय परिषद अधिनियम 1973 का स्थान लिया है। ठीक है, अब 1973 के अधिनियम के माध्यम से होम्योपैथी शिक्षा एंड व्यवसाय को विनियमित करने हेतु केंद्रीय होम्योपैथी परिषद की स्थापना की गई है। 2020 के अधिनियम में होम्योपैथी शिक्षा व्यवसाय को विनियमित करने हेतु परिषद के स्थान पर एक राष्ट्रीय आयोग का गठन का प्रावधान किया गया था। तो लिखा है राष्ट्रीय होम्योपैथी आयोग का गठन जो है आपका 5 जुलाई 2021 को आ, किया गया और 1973 के अधिनियम को निरस्त कर दिया गया है। अब 2021 का अधिनियम जो है निर्दिष्ट करता है कि अधिशासी बोर्ड 1973 के अधिनियम के तहत द्वारा जो है प्रयोग की जाने वाली सभी शक्तियों और कार्यों को 2020 के अधिनियम के तहत किए गए माने जाएंगे और ये लागू रहेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो गाइस नेक्स्ट इसमें है सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण संशोधन अधिनियम 2021। तो इसमें क्या है, इसमें है कि ये जो है आपका जो विधेयक है आपका 2 अगस्त 2021 को लोकसभा, 11 अगस्त को राज्यसभा द्वारा पारित और 18 अगस्त को राष्ट्रपति की सहमति इसको मिल जाती है। फिर लिखा है कि ये अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय राष्ट्रीयकरण अधिनियम 1972 का स्थान लेगा। नवीनतम संशोधन के तहत 1972 के अधिनियम के अंतर्गत विनियमित होने वाली सार्वजनिक क्षेत्र की बीमा कंपनियों में निजी क्षेत्र की जो है भागीदारी बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। अब इसमें लिखा है 1972 के अधिनियम में निर्दिष्ट बीमा कंपनी में केंद्र सरकार की शेयर होल्डिंग की जो सीमा कम से कम 50% होने का प्रावधान शामिल था। नए अधिनियम इस प्रावधान को क्या करता है, हटाता है। कौन सा प्रावधान, ये वाला। ठीक है, उसके बाद लिखा है कि नया अधिनियम सामान्य बीमा व्यवसाय की परिभाषा में परिवर्तन करते हुए बीमा अधिनियम 1938 के अधिनियम में दी गई परिभाषा को संदर्भित करता है। अब लिखा है जो कि अग्नि, समुद्र, विधिक बीमा व्यवसाय के अतिरिक्त कैपिटल रिडेम्पशन और क्या annuity stand sorry annuity certain को सामान्य बीमा व्यवसाय में शामिल करता है। और नया अधिनियम जो है निर्दिष्ट बीमा कंपनियों national insurance, new India insurance और फिर है oriental insurance and United India insurance के निर्देशकों की नियुक्ति, फिर है नीतिगत निर्णयों में सरकारी नियंत्रण को कम करता है। फिर इसमें लिखा है कि अधिनियम बीमाकर्ता कंपनी के निर्देशक की जवाबदेही को भी क्या करता है, सीमित करता है। नेक्स्ट आपका है गाइस संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन अधिनियम 2021। तो इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है कि जो ये विधेयक है वो 2021 जो जो विधेयक है वो 5 अगस्त को राज्यसभा में, 9 अगस्त को लोकसभा में पारित किया गया, 13 को राष्ट्रपति की मंजूरी से मिल जाती है। तो गाइस ये क्या बन जाता है, अब अधिनियम बन जाता है। तो इसने कहा यह अधिनियम जो है संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 को आ, की जो है आ, अनुसूची के भाग, ये क्या लिखा है गाइस, 18 को संशोधित करने का प्रावधान करता है। तो इस अधि यह अधिनियम जो है अरुणाचल प्रदेश द्वारा प्रस्तावित बदलावों को प्रभावी बनाने के लिए लाया गया है। तो वर्तमान में अरुणाचल प्रदेश राज्य के संबंध में अनुसूचित जनजातियों की दृश्य क्या दृष्टांत सूची में क्या है 18 समुदाय हैं। तो आगे क्या लिखा है कि यह अधिनियम अरुणाचल प्रदेश राज्य से संबंधित अनुसूचित जनजाति की सूची में प्रस्तावित समुदाय के लोगों को प्रदान किए जाने वाले लाभों हेतु भारत की संचित निधि को से संचित निधि से कोई अतिरिक्त आवर आवर्ती व्यय नहीं करेगा। तो जो है अधिनियम अरुणाचल प्रदेश में चिन्हित अनुसूचित जनजाति की सूची में सूची से अबोर जनजाति को क्या करता है, हटाता है। चलिए इसमें लिखा है मूल सूची और प्रस्तावित बदलाव जो अभी हुए हैं। ठीक है, मूल सूची में यहाँ पे लिखा है कि अबोर, अब यहाँ पे बदलाव क्या हुआ है, सूची से हटा दिया गया। फिर यहाँ पे है खामती, खामती इसमें लिखा है ताई खामती कर दिया। अब लिखा है मिशमी, इदू और तारोन। अब मिशमी कामन आ, क्या है, मिजू मिशमी और इदू मिशमी। फिर और क्या है तारोन, आ, तारोन दिगारू मिशमी हो गया है। ठीक है, अब इसमें लिखा है मोम्बा, तो मोम्बा, मेम्बा, संत रंगा और आ, क्या है साजोलांग मिजी, ये हो गया गाइस इसकी जगह पे। और फिर कोई नागा जनजाति, तो इसमें लिखा है आपका नेक्टे, तांगसा, तुस्सा और सॉरी तुत्सा और वांचो हो गया। अब यहाँ पे लिखा है नि, निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम संशोधन अधिनियम 2021। तो गाइस इसमें भी अब देखते हैं, तो इसे 4 तारीख को क्या होता है, 4 अगस्त को राज्यसभा, 9 अगस्त को लोकसभा द्वारा पारित कर दिया जाता है और 13 अगस्त को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल जाती है। तो इसमें कुछ तथ्य हैं। तो इसमें लिखा है यह अधिनियम deposit insurance and credit guarantee corporation act 1961 में संशोधन करेगा और ये जो संशोधन अधिनियम 2021 BANK पर प्रतिबंध प्रतिबंध होने पर भी जमाकर्ताओं की उनके अपने धन तक आसान और समयबद्ध पहुंच पहुंच में सक्षम बनाता है। फिर इसमें लिखा है कि मोराटोरियम जैसे प्रतिबंधों के कारण बैंकों द्वारा अपने दायित्वों को पूरा करने में अस्थायी रूप से असमर्थ होने पर जमाकर्ता निगम द्वारा अंतरिम भुगतान के माध्यम से जमा बीमा कवर की सीमा तक अपनी राशि का उपयोग कर सकते हैं। फिर ज्ञातव्य है कि ज्ञातव्य है कि जी आई सी सॉरी डी आई सी जी सी अधिनियम 1961 के तहत बैंकों, वित्तीय संस्थानों के बैंक जमा गारंटी गारंटी क्रेडिट पर क्या है, इंश्योरेंस देने हेतु कॉरपोरेशन की स्थापना की गई है। फिर लिखा है नवीनतम अधिनियम, सॉरी दोस्तों, फिर लिखा है नवीनतम अधिनियम में किसी भी बैंक के स्थगन की स्थिति में उसके ग्राहकों को 90 दिन के अंदर अपनी जमा राशि में से अधिकतम पाँच लाख रुपए निकालने की सुविधा प्रदान की गई है। गौरतलब है कि पिछले वर्ष 2020 सरकार द्वारा बीमा कवर एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया था, पाँच लाख रुपए कर दिया था, और जो वर्ष 1993 में क्या हुआ था, अपरिवर्तित था। ठीक है, चलिएगा इस नेक्स्ट पेज पे आते हैं हम लोग। तो दोस्तों नेक्स्ट पेज पे लिखा है कराधान विधि संशोधन अधिनियम 2021। तो गाइस इसमें क्या है देखिए, तो इसको ये जो आपका विधि विधेयक है वो 6 अगस्त को लोकसभा, 9 अगस्त को राज्यसभा और 13 अगस्त को क्या है राष्ट्रपति की सहमति इसको मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं। फिर इसमें लिखा है कि जो ये आपका अधिनियम है ना, मतलब इसने कहा आयकर अधिनियम 1961 और वित्तीय अधिनियम 2012 में संशोधन करता है, और 2012 के अधिनियम ने आयकर अधिनियम 1961 में संशोधन किया था, और ताकि विदेशी कंपनी के शेयरों की बिक्री में अर्जित आय पर क्या है पूर्व व्यापी यानी कि आपका लिखा है रेडोस रेट्रोस्पेक्टिव आधार पर क्या है कर देयता को लागू किया जा सके। अधिनियम नाइनटी अधिनियम 2021 में प्रावधान है कि यदि लेन देन 28 मई 2012 से पहले किया गया है तो भारतीय संपत्ति के किसी भी अप्रत्यक्ष हस्तांतरण के लिए कथित पूर्व व्यापी संशोधन के आधार पर भविष्य में किसी टैक्स की मांग नहीं की जाएगी। तो नवीनतम संशोधन के उद्देश्य क्या है, कर संबंधी निश्चितता लाना है। ठीक है, और इसमें लिखा है कि साथ ही ये सुनिश्चित करना है कि निर्दिष्ट शर्तों को पूरा किए जाने पर आयकर से जुड़ी लंबी कार्रवाई को वापस ले लिया जाएगा। नेक्स्ट क्या है टॉपिक हमारा, यह है कि अधिकरण सुधार अधिनियम 2021। तो भारत सरकार द्वारा अनुपयोगी अधिकरणों की समाप्ति और समरूप अधिकरणों का विलय करने हेतु वर्ष 2015 से प्रयास किया जा रहा है और वित्तीय अधिनियम 2017 के माध्यम से सरकार ने सात अधिकरणों का उत्साधन कर दिया है और उसी कड़ी में क्या है अधिकरण सुधार अधिनियम 2021 को लाया गया है। तो गाइस आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या लिखा है देखिए, वही चीज़ है इसमें कि 3 अगस्त को लोकसभा, 9 अगस्त राज्यसभा में पारित हुआ और 13 अगस्त को राष्ट्रपति की सहमति यानी कि मंजूरी मिल गई। तो इस अधिनियम ने क्या किया, अप्रैल 2021 में जारी ऐसे ही एक अध्यादेश का स्थान लिया है। फिर लिखा है अधिकरण कानून द्वारा स्थापित न्यायिक और अर्ध न्यायिक संस्थान होते हैं जिन्हें कुछ खास विषयों के मामले में देखने के लिए बनाया जाता है। ठीक है, अधिनियम 2021 में विभिन्न अपीलीय अधिकरणों यथा फिल्म प्रमाणन अपीलीय अधिकरण, विमान विमानपत्तन अपीलीय अधिकरण और बौद्धिक संपदा अपीलीय बोर्ड, वनस्पति प्रजाति अपीलीय अधिकरण, अथॉरिटी फॉर एडवांस रूलिंग को समाप्त करने का प्रावधान शामिल है। तो अधि अधिनियम 2021 में खोज सह चयन समिति की स्थापना का प्रावधान शामिल है, जो विभिन्न अधिकरणों के अध्यक्ष और सदस्यों का चुनाव या चयन करेगी। तो इस समिति की अध्यक्षता भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित उच्च न्यायालय के सभी न्यायाधीशों द्वारा की जाएगी। तो राज्य प्रशासनिक अधिकरणों हेतु पृथक खोज सह चयन समिति होगी। तो अधिनियम 2021 के अनुसार किसी अधिकरण के अध्यक्ष का कार्यकाल चार वर्ष या चार वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु प्राप्त करने तक, मतलब जो इसमें से ज़्यादा हो या पहले आ जाए वो होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट आपका टॉपिक है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग अधिनियम 2021। तो गाइस यहाँ पे क्या है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और निकटता निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु की गुणवत्ता लंबे समय से चिंता का विषय रही है। तो एनसीआर और निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए आयोग यानी कि कमीशन के गठन के उद्देश्य से अक्टूबर 2020 में अध्यादेश लाया गया था। तो ये अधिनियम इस अध्यादेश को प्रतिस्थापित करता है। फिर लिखा है आपका राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र तथा निकटवर्ती क्षेत्र में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग विधेयक 2021 चार अगस्त 2021 को लोकसभा और पाँच तारीख को पाँच अगस्त को राज्यसभा में पारित होता है और बारह अगस्त को राष्ट्रपति के द्वारा इसे सहमति मतलब क्या मिल जाती है। फिर लिखा है कि अधिनियम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि एनसीआर तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता से संबंधित समस्याओं के बेहतर समन्वय और अनुसंधान और उन्हें पहचानने और उनका समाधान निकालने के लिए आयोग का गठन का प्रावधान करता है। निकटवर्ती क्षेत्रों में हरियाणा हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश का क्षेत्र और दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी तथा एनसीआर क्षेत्र शामिल है। तो इस अधिनियम के माध्यम से वर्ष 1998 में एनसीआर में स्थापित पर्यावरण प्रदूषण रोकथाम और नियंत्रण प्राधिकरण को भंग कर दिया गया। फिर लिखा है, इस अधिनियम के प्रावधानों का आयोग के आदेशों और निर्देशों का उल्लंघन करने पर पाँच वर्ष तक की कैद और एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना और दोनों हो सकते हैं। तो इस अधिनियम में किसानों को इस जुर्माने के दायरे से बाहर रखा गया। यद्यपि आयोग पराली जलाने से होने वाले प्रदूषण पर केंद्र सरकार द्वारा निर्दिष्ट पर्यावरणीय मुआवजे के अनुसार किसानों से मुआवजा वसूल सकती है। ठीक है, आयोग के सभी आदेशों के खिलाफ अपील की सुनवाई राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण द्वारा की जाएगी। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज पे हम लोग।
तो यहाँ क्या लिखा है, यहाँ लिखा है नेक्स्ट है आपका प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021। तो यहाँ पे लिखा है 12 अगस्त 2021 को भारत सरकार के पर्यावरण वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित कर दिया। ठीक है, नियम 2021 प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन नियम 2016 में संशोधन का प्रस्ताव करता है। ठीक है, 2016 का जो हुआ है उसका संशोधन। तो ये है आपका नियम के तहत 2022 तक कम उपयोग उपयोगिता वाली जो चिन्हित एकल प्रयोग प्रयोज्य प्लास्टिक वस्तुओं के प्रयोग का चरणबद्ध रूप से समाप्त करने का प्रावधान शामिल है। तो 1 जुलाई 2022 में प्लास्टिक सॉरी पॉलीस्टीरीन विस्तारित पॉलीस्टीरीन समेत विभिन्न एकल उपयोग वाली प्लास्टिक वस्तुओं के निर्माण, उसका आयात, भंडार, वितरण, बिक्री, उपयोग को प्रतिबंधित किया जाएगा इस 1 जुलाई 2021 से। तो 30 सितंबर 2021 से हल्के वजन वाले प्लास्टिक कैरी बैग की जो है मोटाई 50 माइक्रॉन से बढ़ाकर कितनी 75 माइक्रॉन और 31 दिसंबर 2022 से 120 माइक्रॉन तक कर दी कर दी गई है, ताकि इसके पुनर्उपयोग की अनुमति देकर कचरे की उत्पत्ति को रोका जा सके। फिर गाइस नेक्स्ट क्या है, भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण संशोधन अधिनियम 2021। तो गाइस इसमें भी कहानी वही है, चार अगस्त चार जो विधेयक है चार अगस्त को राज्यसभा, बारह अगस्त को, ओ सॉरी गाइस यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है 19 जुलाई 2021 को लोकसभा, 4 अगस्त को राज्यसभा और 12 अगस्त को राष्ट्रपति की सहमति के साथ क्या है विधेयक आपका अधिनियम बन गया है। अब उसके बाद लिखा है कि वर्ष 2021 का अधिनियम भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण अधिनियम 2008 में संशोधन करता है। तो किसमें करता है संशोधन, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, अब लिखा है उल्लेखनीय है कि अधिनियम 2008 के माध्यम से भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विनियामक प्राधिकरण, ठीक है, AERA की स्थापना की गई। अधिनियम 2008 में ऐसे विमानपत्तन को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में निर्दिष्ट करे करने का प्रावधान शामिल है जिसका वार्षिक यात्री ट्रैफिक न्यूनतम कितना हो आपका 35 लाख हो। ठीक है, और साथ ही केंद्र सरकार किसी भी हवाई अड्डे को एक अधिसूचना द्वारा प्रमुख हवाई अड्डे के रूप में नामित कर सकती है। लिखा है अधिनियम 2021 के तहत केंद्र सरकार विमानपत्तनों को समूहबद्ध कर ऐसे किसी समूह को प्रमुख विमानपत्तन के रूप में अधिसूचित कर सकती है। फिर लिखा है प्रमुख हवाई अड्डों की परिभाषा में संशोधन करके हवाई अड्डों के एक समूह के लिए क्या लिखा है टैरिफ सॉरी टैरिफ निर्धारण हेतु भारतीय विमानपत्तन आर्थिक विमान विनियामक प्राधिकरण को सक्षम बनाना सॉरी बनाया गया है। फिर आगे है आवश्यक रक्षा सेवा अधिनियम 2021। तो इस फिर वही कहानी है, ये जो विधेयक है यानी कि बिल 5 अगस्त को राज्यसभा, और तीन अगस्त को लोकसभा और ग्यारह को इसे राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई। तो इसने कहा कि अधिनियम 2021 को जारी किए गए अध्यादेश का स्थान लेगा। ठीक है, तो ये पहले अध्यादेश था, उसके बाद ये अधिनियम आया। फिर लिखा है अधिनियम के तहत केंद्र सरकार भारत की संप्रभुता, एकता और किसी राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था और जनता, शालीनता, नैतिकता के हित के लिए जरूरी होने पर आवश्यक रक्षा सेवाओं से जुड़ी इकाइयों में हड़ताल, तालाबंदी छा और छाटनी छटनी पर प्रतिबंध लगाने का आदेश जारी करता है और प्रतिबंध छः महीने तक लागू रहेगा और छः माह के लिए और बढ़ाया जा सकता है। तो प्रतिबंध का आदेश जारी होने के बाद या उससे पहले शुरू की गई हड़ताल और तालाबंदी अवैध होगी। ठीक है, फिर लिखा है अधिनियम के तहत गैर कानूनी तालाबंदी और छट जो है छटनियों के जरिए प्रतिबंध के आदेश का उल्लंघन करने वाले पर एक वर्ष तक की कैद, दस हजार रुपये तक का जुर्माना या दोनों का प्रावधान है। तो इसके साथ ही अवैध हड़ताल के लिए क्या लिखा है, भड़काने, उकसाने और जारी रखने और ऐसे उद्देश्य हेतु धन मुहैया कराने वाले लोगों को दो वर्ष तक और आ, की कैद हो सकती है और पंद्रह हजार रुपये का जुर्माना और दोनों हो सकता है। इसके अतिरिक्त ऐसे कर्मचारियों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई करने का भी प्रावधान है। तो इस अधिनियम के तहत सभी अपराध संज्ञेय और गैर जमानती हैं। ठीक है, ये अधिनियम क्या लिखा है, औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 में संशोधन करता है, जिस जिससे आवश्यक रक्षा सेवाओं को लोक उपयोगी सेवाओं में क्या है शामिल किया जा सके। तो इस नेक्स्ट हमारा आता है फैक्टरिंग विनियमन संशोधन अधिनियम 2021। तो गाइस इसमें लिखा है सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग क्षेत्र को राहत प्रदान करने और उन्हें नकदी प्रवाह सुनिश्चित करने हेतु ये जो आपका विधेयक संसद विधेयक को संसद द्वारा जो है ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई 2021 को मंजूरी और सात अगस्त को राष्ट्रपति ने इसे सहमति दे दी। ठीक है, अब कुछ इंपॉर्टेंट तथ्यों की बात करें तो ध्यान है कि फैक्टरिंग अनु जो कानून में संशोधन यू के सिन्हा समिति की सिफारिश पर आधारित है। तो दोस्तों आगे लिखा है इसमें कि उक्त अधिनियम फैक्टरिंग विनियमन अधिनियम 2011 में संशोधन करता है ताकि उन संस्थानों के दायरे को बढ़ाया जा सके जो फैक्टरिंग व्यवसाय में संलग्न जो है संलग्न हो सकते हैं। तो अधिनियम 2021 के माध्यम से सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों को ऋण की उपलब्धता में क्या है सुधार होगा। तो इस जो ये आपका एक्ट है ये प्राप्त व्यय और लिखा है समानुदेशन और फैक्टरिंग व्यवसाय की परिभाषा में बदलाव करता है। आरबीआई के साथ पंजीकृत बिना कोई कंपनी पंजीकृत बिना कोई कंपनी फैक्टरिंग व्यवसाय नहीं कर सकती है। 2011 के अधिनियम के अनुसार अगर किसी गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी को फैक्टरिंग बिजनेस करना है तो उसकी फैक्टरिंग व्यवसाय में लगी वित्तीय संपत्ति और फैक्टरिंग व्यवसाय के आय दोनों 50 प्रतिशत से अधिक होने चाहिए और नए अधिनियम में उपयुक्त सीमा को क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। तो ये अधिनियम वित्तीय के दायरे को बढ़ाता है और अन्य गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी को भी फैक्टरिंग व्यवसाय करने की अनुमति देता है। ठीक है, अब लिखा है शोध अक्षमता और दिवाला संहिता संशोधन अधिनियम 2021। तो वैसे यहाँ लिखा है देश में कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते लगाए गए लॉकडाउन का जो है सर्वाधिक दुष्प्रभाव एमएसएमई इकाइयों पर पड़ा है। तो एमएसएमई उद्यम जो उद्यमियों पर बढ़ते कर्ज और उनकी इकाइयों के बंद होने से उनके दिवालिया होने का खतरा क्या है, मंडरा गया। तो उपयुक्त को संज्ञान में लेकर मार्च 2021 में भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड के अध्यक्ष क्या एम एस साहू की अध्यक्षता में गठित इंसॉल्वेंसी लॉ लॉ कमेटी यानी कि आईएलसी ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी जो आपकी संहिता है यानी कि आईबीसी 2016 की मूल संरचना के अंतर क्या है, प्री पैकेज्ड ढांचे की सिफारिश की है। ठीक है, तो अब इसमें लिखा है देश में कारोबारी वातावरण को सुगम बनाने के उद्देश्य से लाया गया संशोधन अक्षमता दिवाला संहिता संशोधन विधेयक 2021 28 जुलाई को लोकसभा, 3 अगस्त 2021 को राज्यसभा में पारित हो जाता है और 11 अगस्त को राष्ट्रपति की इसको स्वीकृति मिल जाती है। तो यह अधिनियम 4 अप्रैल 2021 को प्रख्यापित शोधन अक्षमता और दिवाला संहिता संशोधन जो अध्यादेश है का स्थान लेगा और यह अधिनियम शोधन अक्षमता दिवाला दिवाला संहिता 2016 में संशोधन करता है। तो इस संशोधन अधिनियम के तहत सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योगों को तनावग्रस्त होने की स्थिति में एक वैकल्पिक दिवाला समाधान प्रक्रिया की सुविधा दी जाएगी, जिसे pre packaged insolvency resolution project कहा गया कहा जाता है। तो कम से कम एक लाख रुपए का डिफ़ॉल्ट होने की स्थिति में pre packaged insolvency resolution process शुरू करने के लिए आवेदन किया जा सकता है। केंद्र सरकार न्यूनतम डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट की सीमा को अधिसूचना के माध्यम से बढ़ाकर एक करोड़ रुपए तक कर सकती है। तो नए है नारियल विकास बोर्ड संशोधन अधिनियम 2021। गाइस यहाँ लिखा है नारियल विकास बोर्ड संशोधन अधिनियम 2021 30 जुलाई 2021 को राज्यसभा, चार चार अगस्त 2021 को लोकसभा में पारित होता है और 7 अगस्त 2021 को राष्ट्रपति इसको सहमति दे देते हैं। उल्लेखनीय है कि यह अधिनियम जो है आपका नारियल विकास बोर्ड अधिनियम 1979 में संशोधन करता है नारियल उद्योग के विकास हेतु नारियल विकास बोर्ड की जो है स्थापना की गई थी। तो अधिनियम 2021 जो है नारियल विकास बोर्ड के प्रबंधन और प्रशासन में सुधार के उद्देश्य से संरचना में संशोधन करता है। तो इसमें लिखा है कि जो अधिनियम 2021 के अनुसार नारियल विकास बोर्ड भारत के क्या बाहर नारियल और उसके उत्पादों के विपणन में सुधार के उपयोग की सिफारिश भी करता है। तो अधिनियम 1979 के अनुसार बोर्ड उन क्षेत्रों को संचालित योजनाओं के वित्तीयन हेतु सिफारिश करता है जहां नारियल उत्पादन बड़े पैमाने पर हो रहा हो या होता हो, जबकि अधिनियम 2021 में ऐसी वित्तीय सुविधा को सभी नारियल उत्पादक राज्यों तक विस्तारित करने का प्रावधान किया गया। तो अधिनियम 2021 द्वारा बोर्ड का अध्यक्ष जो मुख्य कार्यपालक अधिकारी यानी कि सीईओ के रूप में कार्य करता था, उस पद यानी कि अध्यक्ष को नवीनतम संशोधन के माध्यम से गैर जो है आपका गैर कार्यकारी बना दिया गया है। तो अधिनियम 2021 के तहत मुख्य कार्यकारी अधिकारी का अलग पद गठित किया गया है और 1979 के अधिनियम के तहत केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका राज्य के प्रतिनिधि बोर्ड में शामिल होते थे। ठीक है, तो अब 2021 का जो अधिनियम है इसमें चौथे राज्य के तौर पर कौन सा आया, आंध्र प्रदेश के प्रतिनिधि भी इसमें अब शामिल होंगे। तो नारियल उत्पादकों के प्रतिनिधि के तौर पर केरल, तमिलनाडु, कर्नाटका के प्रतिनिधियों के अलावा अब आंध्र प्रदेश और गुजरात के नारियल उत्पादकों के प्रतिनिधि भी बोर्ड में शामिल होंगे। तो गाइस नेक्स्ट आपका जो पेज है उसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है किशोर न्याय बच्चों की देखभाल एवं संरक्षण संशोधन अधिनियम 2021। तो यहाँ लिखा है कि जो किशोर न्याय अधिनियम भारत के संविधान के अनुसरण में निर्मित है, ठीक है, जो बालकों के अधिकारों पर संयुक्त राष्ट्र संघ अभिसमन किशोर न्याय के प्रशासन के लिए संयुक्त राष्ट्र मानक न्यूनतम नियम 1985 क्या है, बीजिंग नियम, हैग अभिसमन 1993 और अंतर्राष्ट्रीय अभिसमन के हस्ताक्षरकर्ताओं के रूप में भारत की प्रतिबद्धता को भी पूर्ण करता है। तो लिखा है किशोर न्याय बच्चों की देखरेख और संरक्षण संशोधन अधिनियम 2021 लोकसभा में 24 मार्च को, राज्यसभा में 28 जुलाई को और राष्ट्रपति द्वारा 7 अगस्त को इसको सहमति मिल गई। तो अधिनियम जो है किशोर न्याय अधिनियम 2015 में संशोधन करता है। तो ये संशोधन 2018-19 में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की रिपोर्ट के आधार पर किया गया है। तो किशोर न्याय बच्चों की देखरेख एवं संरक्षण अधिनियम 2015 के अनुसार सिविल अदालत द्वारा दत्तक ग्रहण के आदेश देने के बाद बच्चों के दत्तक ग्रहण पूरा हो जाता है। अधिनियम 2021 के तहत अदालत की जगह जिला मजिस्ट्रेट, अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट सहित दत्तक ग्रहण के आदेश जारी करेंगे। 2015 के अधिनियम के अनुसार किशोरों द्वारा किए गए गंभीर अपराधों की श्रेणी में ऐसे अपराध ऐसे अपराध शामिल हैं जिसके लिए तीन से सात वर्ष तक की कैद का प्रावधान है। तो अधिनियम 2021 के माध्यम से गंभीर अपराध की श्रेणी में ऐसे अपराध को शामिल किया गया है जिसके लिए सात वर्ष से अधिक की कैद की मतलब सात वर्ष से अधिक की कैद की अधिकतम सजा का प्रावधान है और न्यूनतम सजा का निर्धारण नहीं किया गया है और कम से कम जो है सात से कम, मतलब या सात मतलब नहीं किया या सात से कम है, ठीक है। अब इसमें लिखा है नौचालन हेतु समुद्री सहायता अधिनियम 2021। तो इसमें लिखा है सुरक्षित नौचालन हेतु भारत में प्रकाश स्तंभ और प्रकाश पोत का प्रकाशन और प्रबंधन प्रकाश स्तंभ अधिनियम 1927 द्वारा प्रकाशित है, प्रशासित है, जिसके अधि अधिनियमन के समय तत्कालीन ब्रिटिश भारत में जो है मात्र बत्तीस प्रकाश स्तंभ छह क्षेत्रों अदन, कराची, बम्बई, मद्रास, कलकत्ता, रंगून में विस्तारित है। आज़ादी के बाद सत्रह प्रकाश स्तंभ भारत के प्रशासनिक नियंत्रण में आए। तो वर्तमान में उक्त अधिनियम के तहत 195 प्रकाश स्तंभ है। तो गौरतलब है कि भारतीय समुद्र जीवों की जो सुरक्षा हेतु अंतर्राष्ट्रीय अभिसमन 1974 का हस्ताक्षर करता है भारत, ठीक है। और नौवहन के लिए जो है समुद्री सहायता और प्रकाश स्तंभ जो है प्राधिकरणों के अंतर्राष्ट्रीय संघ 1957 का सदस्य है। कौन? भारत। तो वैसे इसमें लिखा है नौचालन हेतु समुद्री सहायता विधेयक 2021 12 मार्च 2021 को लोकसभा में, 27 जुलाई 2021 को राज्यसभा में पारित कर दिया गया और 31 जुलाई 2021 को ये राष्ट्रपति की इसको मंजूरी मिल गई है। तो इस अधिनियम ने लगभग नौ दशक पुराने जो प्रकाश स्तंभ अधिनियम 1927 का क्या करा, स्थान लिया है। तो ये अधिनियम क्षेत्रीय जल, महाद्वीपीय शेल्फ और अनन्य आर्थिक क्षेत्र सहित समग्र भारत पर लागू होगा। तो अधिनियम में महानिदेशक, उप महानिदेशक और जिला निदेशक यानी कि जिन्हें केंद्र सीमांकित कर सकता है कि नियुक्ति से संबंधित प्रावधान शामिल है। तो अधिनियम के तहत केंद्र सरकार केंद्रीय सलाहकार कमेटी की नियुक्ति कर सकती है। कौन? केंद्र सरकार। तो केंद्र सरकार नौ चालन सहायता वेल्स ट्रैफिक सेवकों सॉरी सेवाओं के विकास, रखरखाव और प्रबंधन के लिए जिम्मेदार होगी। तो केंद्र सरकार अपने निर्णय वाली किसी नौ चालन सहायता को सहायता को विरासत प्रकाश स्तंभ के तौर पर क्या है, नामित कर सकती है। तो वैसे आगे लिखा है यहाँ पे आपका राष्ट्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी उद्यमिता और प्रबंधन संस्थान अधिनियम 2021। तो वैसे ये जो अधिनियम है, मतलब ये जो विधेयक है आपका 16 मार्च 2021 को राज्यसभा, इक्कीस छब्बीस जुलाई 2021 को लोकसभा में पारित हुआ और 30 जुलाई को ये इसको क्या है, राष्ट्रपति की सहमति मिल गई। लिखा है इस अधिनियम के माध्यम से राष्ट्रीय खाद्य प्राधि सॉरी प्रौद्योगिकी उद्यमिता और प्रबंधन संस्थान कुंडली हरियाणा और भारतीय खाद्य प्रसंस्करण प्रौद्योगिकी संस्थान तंजावुर तमिलनाडु को खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा प्रदान मतलब प्राप्त हो गया। तो अधिनियम अधिनियम बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का प्रावधान करता है जो कि सं, जो कि संस्थान का मुख्य कार्यकारी नियामक होगा। फिर बोर्ड में 16 सदस्य शामिल होंगे। अधिनियम सीनेट की व्यवस्था करता है जो संस्थान की मुख्य शैक्षणिक निकाय होगी। ठीक है, ये शिक्षा और परीक्षा के मानदंडों के रख रखाव पर क्या है, नियंत्रण रखेगी।
अधिनियम तेरह सदस्यों वाली एक परिषद की स्थापना का प्रावधान करता है जो विभिन्न संस्थानों के बीच समन्वय और संवाद स्थापित करेगी। अधिनियम यह भी व्यवस्था करता है कि प्रत्येक संस्थान में एक कोष होना चाहिए जो संस्थानों के खर्चों को पूरा करेगी। तो अब आया आपका नाइन्टी सेवेंथवा संविधान संशोधन अधिनियम। तो उच्च न्यायालय द्वारा इस संविधान संशोधन अधिनियम में कुछ प्रावधान रद्द कर दिए गए। बीस जुलाई 2021 की बात है गाइस। तो इसमें रद्द कर, करने का निर्णय जो है तीन न्यायाधीशों की पीठ में न्यायाधीश R F Nariman, K M Joseph and B R क्या लिखा है गवई शामिल थे। टू इस टू वन के का बहुमत मिला, दो ने हाँ बोला है इस पर और दो एक ने ना। तो ये अधिनियम जो है सहकारी समिति के प्रभावी प्रावधान से संबंधित है और इसे जो है संसद द्वारा दिसंबर 2021 को पारित किया गया था और ये जो है 15 फरवरी 2012 में लागू हुआ था। चलिए नेक्स्ट है और लास्ट है गुजरात हाई कोर्ट। इसमें लिखा है live live streaming of court processing rule two twenty twenty one. तो भारत के मुख्य न्यायाधीश क्या नाम है इनका, एन वी रमन्ना द्वारा गुजरात हाईकोर्ट की कार्रवाई को लाइव स्ट्रीमिंग के साथ साथ यह नियम जारी। कब? सत्रह जुलाई 2021 की बात है। और इसके साथ ये हाई कोर्ट अपने स्वयं के लाइव स्ट्रीमिंग नियमों को जारी करने वाला देश का पहला हाईकोर्ट बन गया है। और ज्ञातव्य है कि गुजरात हाईकोर्ट ने प्रायोगिक तौर पर 26 अक्टूबर 2020 से यूट्यूब पर मामले की लाइव स्ट्रीमिंग शुरू कर दी थी। ठीक ठीक है तो यहाँ पे जो है हमारा जो विधिक जो परिदृश्य है वो गाइस ख़त्म होता है। अगर आप अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर पसंद आई तो कमेंट करके बिल्कुल बताइएगा गाइस, पसंद आई तो अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और जिसने भी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों मेरे चैनल का नाम है hashtag U P P C S with Chauhan for all government exam, खाली UPPSC के लिए नहीं है दोस्तों, सभी के लिए। चलिए दोस्तों अब हम क्या है नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपने नेक्स्ट पार्ट के संग मिलेंगे। फिलहाल आज की दो वीडियोस थी तो वो दोनों की दोनों हो गई हैं कंप्लीट। ठीक है, ये दूसरी वीडियो थी गाइस, ये हो गई कंप्लीट। तो मेरा पूरा टारगेट है एक दिन में फिफ्टीन पेजेस करवाना है, वन एटी के आसपास पेजेस हैं गाइस, तो ये दस ग्यारह बारह दिन में हम कंप्लीट कर लेंगे। अब ज़्यादा कैलकुलेशन की ज़रूरत नहीं है गाइस, इसमें मैंने कैलकुलेशन कर ली है, बाकी ये मेरा काम है कि मैं इसे कैसे कंप्लीट कराती हूँ। चलिए दोस्तों यहाँ पर इस वीडियो को करते हैं स्टॉप और आपसे लेते हैं अलविदा।